दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीबीएसई यानी कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं और बारहवीं के नतीजों को लेकर के बड़ी अपडेट आ चुकी है। आप लोगों की दसवीं और बारहवीं CBSE Board परीक्षाओं के नतीजों का ऐलान है कब होने वाला है इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो कंप्लीट वीडियो जरूर देखें। आपको अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। तो दोस्तों सीबीएसई जो बोर्ड है नई दिल्ली, उसके नतीजे कब आएंगे? तो सीबीएसई मई के पहले पखवाड़े में आ सकता है परिणाम। तो पहला जो पखवाड़ा है उसमें परिणाम जो है जारी किया जाएगा। दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट पर एरर लेंस हों, इसके लिए क्रॉस चेकिंग का प्रोसेस जारी, यानी कि कोई त्रुटि ना आए तो क्रॉस चेक किया जा रहा है रिजल्ट्स को, भाई कोई गलत रिजल्ट्स तो ना बना दिया गया हो। और मई के पहले पखवाड़े में रिजल्ट आ सकता है। यहाँ पर आप लोग देखें दसवीं और बारहवीं के जो तीस लाख से अधिक स्टूडेंट हैं उनको परिणाम का इंतज़ार है। अब तक परिणाम की डेट तय नहीं है, लेकिन फिर भी दस से पंद्रह मई के बीच जो है परिणाम है वो आ सकते हैं। दस से पंद्रह मई के बीच परिणाम आ सकते हैं। पिछली बार बारह मई को परिणाम घोषित किया गया था और सीबीएसई परिणाम को एररलेस करने की दिशा में काम कर रहा है। क्रॉस चेकिंग का प्रोसेस कराया जा रहा है। इस बार पंद्रह फरवरी से परीक्षाएँ शुरू हुई थी और दसवीं की छब्बीस मार्च को पूरी हुई थी, बारहवीं की दो अप्रैल, और उसके बाद से परिणाम को लेकर के यहाँ पर उत्सुकता बनी हुई है। तो मूल्यांकन का प्रोसेस जो पूरा है कर लिया गया है, वेरिफिकेशन की प्रक्रिया चल रही है। और यहाँ पर आप लोग देखें दोस्तों, कंप्यूटर से मूल्यांकन किया जा रहा है जो रिजल्ट्स बनाया गया उसको, और सभी रीजन का जो परिणाम है एक साथ जारी करने की यहाँ पर स्थिति में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है कोशिश कर रहा है। परिणाम इंक्रीज हो गया, डिक्रीज सबकी निगाहें। दसवीं और बारहवीं के परिणाम इंक्रीज होंगे, डिक्रीज यानी कि जो परसेंटेज है पास का और फेल का उसको देखा जाएगा। पिछली बार दसवीं का जो परिणाम है वो चौरानवे पॉइंट चालीस प्रतिशत रहा था और दो हज़ार तेईस में ये लुढ़क कर तिरानवे दशमलव बारह प्रतिशत पर आ गया था, यानी कि वन पॉइंट एट प्रतिशत की कमी हुई थी। अब इस बार देखना है कि ये जो परिणाम है पासिंग का वो बढ़ता है या घटता है, ये भी देखने वाली बात होगी। सीबीएसई के सोलह रीजन परिणाम एक साथ, तो सोलह जो रीजन हैं, क्षेत्र हैं, उनका जो परिणाम है वो एक साथ यहाँ पर आने वाला है। ये आप लोग देखें दूसरी खबर, सीबीएसई के परिणाम आएंगे दस से लेके पंद्रह मई के बीच जो है सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं के परिणामों को जारी कर देगा। तो आप भी कमेंट करके बताएं, आप दसवीं क्लास के बोर्ड रिजल्ट्स का इंतज़ार कर रहे हैं, बारहवीं के, कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो सीबीएसई के जो अभ्यर्थी हैं वो जिन्होंने इस बार सीबीएसई की परीक्षा दी है दसवीं बारहवीं की, कमेंट करके बता दीजिए कि आप कौन सी क्लास के रिजल्ट्स का इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये पूरी बात है साथियों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। दसवीं और बारहवीं के CBSE Board परिणाम को लेकर के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम आपको बताएंगे परिणाम की वो पल पल की अपडेट, कब तक परिणाम आएगा। तो दस से लेके पंद्रह मई के बीच परिणाम जारी करने की जो डेट है वो है सीबीएसई की ओर से। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।